हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रवीण सर drishti judiciary की ओर से आपके सामने हूं। आज हम लोग एक ऐसी शख्सियत की बात करने जा रहे हैं जो न सिर्फ देश के इक्यानवे चीफ जस्टिस बन रहे हैं, बल्कि एक इतिहास से जुड़े हुए बहुत बेहतरीन व्यक्तित्व के परिवार से भी हैं। पहले लेकिन हम बात करेंगे वर्तमान CJI 11 नवंबर को CJI के तौर पर शपथ लेने वाले chief justice of India Sanjiv Khanna ji का। Chief justice of India Sanjiv Khanna Bharat के इक्यानवे, fifty first chief justice of India है। जस्टिस चंद्रचूड़ के बाद ये इस स्थान पर आए हैं। जब हम चर्चा करते हैं chief justice sanjiv khanna की, तो निसंदेह इनके बारे में तो और भी बहुत सारी बातें हम लोग डिस्कस करेंगे, जैसे कि इनका जन्म 14 मई 1960 को हुआ और इनके पिता देवराज खन्ना दिल्ली हाई कोर्ट में जज हुआ करते थे और इनके अंकल, इनके ताऊजी हंसराज खन्ना भी सुप्रीम कोर्ट के जज थे। थोड़ी सी चर्चा उनकी लाजमी यहाँ पर है, क्योंकि अगर जैसे कि आपके परिवार में कोई व्यक्ति किसी सर्वोच्च स्थान के योग्य हो और वहां तक वह न पहुंच सके किसी कारण और आप भविष्य में पहुंच जाएं, तो निश्चित रूप से एक हर्ष का विषय होता है। तो थोड़ी सी जस्टिस खन्ना को लेकर एक चर्चा उनके ताऊ जी यानी उनके अंकल की भी करना लाजमी है। हंसराज खन्ना बहुत बड़ा नाम भारत की न्यायपालिका में। कहानी शुरू होती है इंदिरा नेहरू गांधी बनाम राज नारायण के वाद से। संक्षिप्त रूप से इस बात को जान लीजिए, फिर आगे इनके बारे में और हम लोग चर्चा करेंगे। तो कहानी शुरू होती है कहां से? इंदिरा नेहरू गांधी बनाम राज नारायण के वाद से। इलाहाबाद हाई कोर्ट के द्वारा 1975 में इंदिरा गांधी के निर्वाचन को अवैध करार कर दिया गया, रद्द कर दिया गया।
इंदिरा गांधी उस समय प्रधानमंत्री थी भारत की, बहुत सशक्त महिला थी। और जब ये घटना हुई तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि मंत्रिमंडल कभी मृत नहीं होता, क्योंकि शब्द है आर्टिकल 74 में, there shall be a council of minister for the aid and advice to the president. तो शैल बी का मतलब वो सदैव रहता है। तो मंत्रिमंडल तो था ही। इंदिरा गांधी ने नाराजगी दिखाते हुए कैबिनेट की मीटिंग बुलाई और कैबिनेट की मीटिंग में यह तय कर दिया गया कि राष्ट्रपति नेशनल इमरजेंसी की घोषणा कर दें। हुआ भी वही। अब जैसा कि आप सब जानते हैं कि नेशनल इमरजेंसी के लिए सिर्फ कैबिनेट के रिकमेंडेशन पर राष्ट्रपति ऐसा कर सकते हैं। तो यह घटना हुई और नेशनल इमरजेंसी हो गया। एक कानून आया, मीसा का कानून आया, जो प्रिवेंटिव डिटेंशन एक्ट की तरह था, और उसके तहत जो जो विरोधी थे, राजनीतिक पार्टियों के जो विरोधी थे, उन सबको जेल में डाल दिया गया। और बहुत बड़े बड़े नाम, अटल बिहारी वाजपेयी, राजनारायण, जयप्रकाश जी, ये सभी लोग, जॉर्ज फर्नांडिस, ये लोग जेलों में डाल दिए गए। उसी में एक व्यक्ति थे शिवाकांत शुक्ला, इनको भी निरोध में ले लिया गया, डिटेन कर लिया गया। रिट फाइल की गई हैवियस कॉर्पस की आर्टिकल 226 के तहत, और आर्टिकल 226 के तहत यह कहा गया कि यह अवैध गिरफ्तारी है और ऐसा नहीं किया जा सकता। आप सब जानते हैं कि हैवियस कॉर्पस का मतलब यह होता है कि बंदी को प्रत्यक्ष करो, यानी सामने ले आओ न्यायालय के समक्ष अगर उसकी अवैध गिरफ्तारी है तो। हाई कोर्ट ने यह जजमेंट दिया कि हाँ, यह अवैध गिरफ्तारी है और इसके विरुद्ध केंद्र सरकार यानी इंदिरा की सरकार चली गई उच्चतम न्यायालय में। उस समय उच्चतम न्यायालय के चीफ जस्टिस जस्टिस रे हुआ करते थे और जस्टिस रे के साथ चार अन्य वरिष्ठ न्यायाधीश उसमें शामिल थे, जिसमें चंद्रचूड़ साहब भी थे, उनके फादर, और जस्टिस पी एन भगवती भी थे, और एक जस्टिस बेग भी थे, और हंस राज खन्ना भी थे। हंस राज खन्ना को छोड़कर बाकी चारों न्यायाधीशों ने बहुमत से यह निर्णय दिया कि बंदी प्रत्यक्षीकरण की रिट राज्य हित में लागू नहीं होती। सोलस पॉपुलिस्ट सुप्रीमा लेक्स, राज्य हित ही सर्वोत्तम विधि है। ऐसा करते हुए संक्षिप्त रूप से आप यह जान लें कि आर्टिकल 21 का जो वायलेशन किया गया, और आर्टिकल 359 के तहत राष्ट्रपति के द्वारा सभी मौलिक अधिकारों को जो सस्पेंड किया गया, उसमें उच्चतम न्यायालय का यह निर्णय आता है, एडीएम जबलपुर वर्सेस शिवाकांत शुक्ला का मामला, जिसके बारे में हम आपसे चर्चा कर रहे हैं। यह निर्णय आता है कि राज्य ऐसा कर सकता है, मीसा कानून पूरी तरह से वैध है और इमरजेंसी के दौरान आर्टिकल 21 सस्पेंड हो जाता है। यही कारण था कि जब जनता दल की सरकार आती है तो आर्टिकल 20 और 21 को फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट में आर्टिकल 359 में लिख देती है कि इसके सिवाय बाकी सस्पेंड होंगे, ये दोनों नहीं होंगे। लेकिन जो उस समय जजमेंट आया, उस जजमेंट से सारे फंडामेंटल राइट को सस्पेंड कर दिया गया। एकमात्र जज थे आपके खन्ना साहब, और उन्होंने कहा कि ये बिल्कुल अवैध है और राज्य का मनमाना कृत्य है, ऐसा नहीं किया जा सकता, अनुच्छेद 21 और अनुच्छेद 19 को कभी समाप्त नहीं किया जा सकता। बात आई और गई हो गई, और जो परंपरा चली आ रही थी बहुत लंबे समय से कि जो सबसे सीनियर मोस्ट जज होता था वही chief justice of India बनता था। लेकिन हुआ क्या, क्रम से जस्टिस खन्ना का नाम आगे आना चाहिए था, लेकिन उनका नाम आगे न करके जस्टिस बेग जो उनसे निचले पायदान पे थे उनको chief justice of India बना दिया गया। इस बात से नाराज होकर जस्टिस खन्ना ने अपना इस्तीफा दे दिया। आज उन्हीं के परिवार का, उनका नेफ्यू, उनका भतीजा, उनका पुत्र Sanjiv Khanna chief justice of India हुए हैं। निश्चित रूप से ये बात इसलिए जानना जरूरी था क्योंकि आप सोचिए कि जब वो शपथ लिए होंगे, एक मानवोचित गुण के आधार पर बात कर रहा हूं, तो निश्चित इस बात को वो स्मरण किए होंगे कि आज उस त्रुटि को इसी कॉलेजियम ने कंप्लीट कर दिया और आप chief justice of India बन गए। एक तो ये छोटी सी संक्षिप्त कहानी थी, अब थोड़ा सा इनके बारे में भी चर्चा कर लें। जैसा कि आपके सामने स्लाइड पर है, जस्टिस sanjiv khanna का जन्म जैसा कि मैंने आपको बताया 14 मई 1960 को हुआ और उनके जो अंकल हैं, मैं बार बार बता रहा हूं, हंसराज खन्ना थे, सुप्रीम कोर्ट के जज थे, जो एडीएम जबलपुर वर्सेस शिवाकांत शुक्ला का जजमेंट, जिसको हैवियस कॉर्पस केस भी कहा जाता है, उसमें इन्होंने अपना निर्णय विसम्मत मत दिया था, डिसेंडिंग ऑर्डर दिया था और इसी से नाराज होकर इंदिरा सरकार ने इनको चीफ जस्टिस नहीं बनाया, जिसके कारण इन्होंने इस्तीफा दे दिया।
और जस्टिस sanjiv khanna के पिताजी देवराज खन्ना वो दिल्ली हाई कोर्ट में जज हुआ करते थे। जज का बेटा ही जज हो रहा है, लेकिन आपको इससे कोई मतलब नहीं। आपको ये जानना है कि आपके चीफ जस्टिस वर्तमान में कौन है और कैसे यहां तक आए हैं। अब ये बार काउंसिल ऑफ दिल्ली में 1983 को इनरोल्ड हुए और 1983 में इनरोल्ड होने के बाद इन्होंने तीस हजारी कोर्ट, जो दिल्ली का एक लोअर कोर्ट है, ट्रायल कोर्ट है, ट्रायल कोर्ट में इन्होंने प्रैक्टिस की और इसके साथ ही साथ वो दिल्ली हाई कोर्ट और कई ट्रिब्यूनल्स में भी प्रैक्टिस करते रहे हैं। इसके बाद बात आती है बार काउंसिल में 1983 में और परमानेंट जज के तौर पर दिल्ली हाई कोर्ट में ये पहुंचे 20 फरवरी 2006 को। लेकिन इसके पहले हम इस बात को भी जानेंगे कि इसके पूर्व वो कई ट्रिब्यूनल्स में काम कर चुके थे और जब वो दिल्ली हाई कोर्ट के जज बने, कब बने? 2006 में। उसके पहले 2005 में वो स्टैंडिंग काउंसिल, दिल्ली हाई कोर्ट में स्टैंडिंग काउंसिल हुए थे और स्टैंडिंग काउंसिल रहते हुए उनको जज के तौर पर बुलाया गया और परमानेंट जज हो गए वो दिल्ली हाई कोर्ट के 20 फरवरी 2006 को। और 17 जनवरी 2019 तक, 17 जनवरी 2019 तक वो दिल्ली हाई कोर्ट में जज रहे। उसके बाद 2019 में चीफ जस्टिस रंजन गोगोई ने इनके नाम को रिकमेंड किया, कोलेजियम के थ्रू इनका नाम आता है और इन्हें सुप्रीम कोर्ट का जज नियुक्त किया जाता है 18 जनवरी को। 18 जनवरी को ये सिटिंग जज होते हैं सन 2019 में और उसके बाद 10 नवंबर 2024 तक ये सुप्रीम कोर्ट के, अ, वरिष्ठ सीनियर मोस्ट जज के तौर पर कार्य कर रहे हैं। इसके बाद आप जान रहे हैं कि 10 नवंबर तक ये सीनियर जज थे, सीनियर मोस्ट जज थे। कोलेजियम सिस्टम जिसको आप लोगों ने देखा है, पढ़ा है, जाना है, उसके तहत आप ये बात जानते हैं कि जो सीनियर जज है वही परंपरा के अनुरूप chief justice of india इस देश में बनता आया हुआ है। 11 नवंबर को ये शपथ लेते हैं जस्टिस चंद्रचूड़ के स्थान पर देश के इक्यानवे चीफ जस्टिस के तौर पर, और इनका कार्यकाल अल्प कार्यकाल है, लेकिन फिर भी उम्मीद है कि बहुत अच्छा कार्यकाल जाएगा, क्योंकि कुछ इनके निर्णय ऐसे पूर्व में रहे हैं जिस पे अभी हम लोग चर्चा करेंगे, जो बहुत ही अच्छे निर्णय रहे हैं संविधान के अनुरूप।
तो इनका कार्यकाल जो है वो 13 मई 2025 तक है। कितना खूबसूरत मई का महीना है। 14 मई 1960 में ये पैदा हो रहे हैं और 13 मई तक इस देश के chief justice of India बने रहेंगे। तो एक तो ये मजेदार सी बात आ गई। आगे हम लोग बढ़ते हैं, इनके बारे में और जानकारियां हम लोग लेते हैं। करियर, जैसा कि मैंने आपको कहा कि इनका करियर प्रैक्टिस दिल्ली हाई कोर्ट में इन्होंने प्रैक्टिस की, सब शुरुआत इन्होंने तीस हजारी कोर्ट से की थी और ये टैक्सेशन के बहुत स्पेशलिस्ट एडवोकेट हुआ करते थे और इसीलिए इनकम टैक्स ट्रिब्यूनल में भी इन्होंने बहुत अपनी सेवाएं दे रखी हुई हैं। कॉमर्शियल लॉ के बारे में, इन्वायरमेंटल लॉ के बारे में और कंपनी लॉ के बारे में बहुत अच्छा गहन अध्ययन इनका रहा है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में छह साल इन्होंने अपनी सर्विस दी है, बल्कि सात साल दी है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट दिल्ली का जो है उसमें सात साल तक सीनियर स्टैंडिंग काउंसिल के तौर पर कार्य कर चुके हैं। सिविल लॉ, मैंने आपको कहा कि 2004 में ये क्या हो गए, ये स्टैंडिंग काउंसिल हुए थे दिल्ली हाई कोर्ट में, और 2004 के बाद मैंने आपको बताया कि ये एक वर्ष पश्चात ही लगभग ये सुप्रीम कोर्ट इसमें दिल्ली हाई कोर्ट में जज के तौर पर चयनित कर लिए गए। फिर आगे और आते हैं, इनके बारे में जानकारी लेते हैं। वही बात जो मैंने आपको बताई, एडिशनल जज के तौर पर 2005 लगभग एक साल बाद ही ये जज हो गए। फिर परमानेंट जज 2006 में हो गए। फिर इसके बाद 2006 के बाद ये 2019 में 13 वर्षों के बाद लगभग 18 जनवरी को चीफ जस्टिस रंजन गोगोई के रिकमेंडेशन पे सुप्रीम कोर्ट के जज बन गए। और आज 11 नवंबर को इन्होंने क्या किया, ये चीफ जस्टिस के तौर पर शपथ ले चुके हैं। भारत के इक्यानवे chief justice of India ये हो चुके हैं। और इनका कार्यकाल कब तक रहेगा, 13 मई 2025 तक इनका कार्यकाल रहेगा। अब और आगे बढ़ जाते हैं इनके बारे में, ठीक है। आ, बहुत अच्छी बातें कुछ इनके बारे में यहां से हम लोग चर्चा करेंगे। मैं देख लूं कि कोई पॉइंट तो आपका नहीं छूटा है, इसलिए एक बार देख लेना जरूरी है। हाँ ठीक है, कोई पॉइंट नहीं छूटा है। अब हम लोग चले आते हैं इनके जजमेंट पर।
ठीक, जजमेंट इनका, इनका कुछ एक जजमेंट जो है बहुत फेमस रहे हैं, बहुत चर्चित रहे हैं और हमारी जानकारी के लिए भी बहुत ज़रूरी हैं, इनको हमें जानना चाहिए। डिटेल्ड में आप लोगों के कॉन्स्टिट्यूशन के लेक्चर में और या आप लोगों की जो बुक्स आप जो पढ़ते होंगे उसमें ये बातें आएंगी, लेकिन संक्षिप्त रूप से आपको इस बात को जानना ज़रूरी है कि वो कौन-कौन से ऐसे जजमेंट हैं जिसमें जस्टिस खन्ना का भी एक बहुत बड़ा योगदान रहा है। तो सबसे पहले तो आपके सामने एक जजमेंट आता है Aligarh Muslim, Muslim University through its registrar Faizan Mustafa versus Naresh Agarwal का। ये बहुत महत्वपूर्ण एक केस आपके सामने आता है जो Aziz Basha versus Union of India, एक बहुत इंपॉर्टेंट केस की बात मैं कर रहा हूं। Aziz Basha versus Union of India, ये एक बड़ा महत्वपूर्ण केस आपके सामने आ रहा है। अ, 1967 का ये केस है, 1967 का। इस केस में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन नहीं माना गया। Aligarh Muslim University minority institution नहीं डिक्लेयर किया गया और यह कहा गया कि यह एक अन्य सामान्य यूनिवर्सिटीज की तरह ही कार्य करती है। आर्टिकल 29 और 30 का मैटर इन्वॉल्व था। बेसिकली आर्टिकल 30 के, अ, रेस्पेक्ट में यह जजमेंट आया था। मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन किसके हाथ में है, कौन करता है, इसका, अ, फाउंडर कौन है, इसका एस्टेब्लिशमेंट कैसे हुआ है, इसका पर्पज क्या है, इन सब आधारों पर एक बात निकल के आई कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी अल्पसंख्यक नहीं है, माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन नहीं। अभी हाल ही में 4-3 के मेजॉरिटी से, 4-3 के बहुमत से 7 जजेस की बेंच ने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को क्या कर दिया, माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन डिक्लेयर कर दिया है। Aligarh Muslim University now a minority institution as define in this case, held in this case, Aligarh Muslim University through its registrar Faizan Mustafa versus Naresh Agarwal laid down parameters to identify a minority educational institution and directed a smaller regular bench to determine the minority status of AMU on the basis of the parameters. वो पैरामीटर्स क्या हैं उनको संक्षिप्त में आप जान लें। पैरामीटर में सबसे बड़ी बात जो कही गई कि what was the historical background for the establishment of AMU.
एएमयू का जो ऐतिहासिक पृष्ठभूमि है वो असल में क्या है, हम सब जानते हैं कि Mohammad Anglo Oriental College, Mohammad Anglo Oriental College 1875 में, यहाँ पे बहुत छोटा हो जा रहा है इसलिए मोहम्मद एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज 1875 में किसने बनाया? सर सैयद अहमद खान ने बनाया। सर सैयद अहमद खान नाम से ही पता है मुस्लिम थे, और मुस्लिम माइनॉरिटी को, माइनॉरिटी कम्युनिटी को अपहेल्ड, अप, अपलिफ्ट करने के लिए, मॉडरेट करने के लिए, एजुकेटेड करने के लिए ये एक कॉलेज बनाया गया। और यही कॉलेज बाद में चलकर क्या बन जाता है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, यही कॉलेज है। तो ये कहा गया इस जो, जो आप कहेंगे पैरामीटर्स की जो बात हो रही है या गाइडलाइंस की जो बात हो रही है या जिस बेसिस पर रेशियो डिसेंडाई पर यह जजमेंट आया है कि एएमयू अब क्या होगा, अल्पसंख्यक शैक्षिक संस्था होगी, माइनॉरिटी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन होगा, वो ये है कि इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ये कहता है कि इसका मकसद ही मुस्लिम समाज की उन्नति के लिए किया गया, स्थापना मुस्लिम्स के द्वारा किया गया, फंड प्रारंभिक जो फंडिंग की गई इसको स्टैब्लिश करने के लिए वो भी मुस्लिम्स के द्वारा ही की गई है, फाउंडर भी मुस्लिम है, आप सब जान रहे हैं। और एक बात कही गई इसमें जो महत्वपूर्ण बात है कि एडमिनिस्ट्रेशन अगर माइनॉरिटी नहीं है, एडमिनिस्ट्रेशन अगर माइनॉरिटी नहीं है का मतलब यह नहीं है कि माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन माइनॉरिटी नहीं रह जाएगा, क्योंकि एएमयू में एडमिनिस्ट्रेशन में आप बहुत रेयर में आप माइनॉरिटी को ही या मेजॉरिटी माइनॉरिटी की नहीं देख पाएंगे आप। तो ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण बात कही गई। इससे ज़्यादा बहुत कुछ आ, कहने में आ, आपका जो मूल विषय है वो भटक जाएगा। इनके और भी केसेस हमको देखने हैं कि क्या-क्या इन्होंने और कहा। अब जो दूसरा केस इनके सामने आता है, हम लोग के सामने आता है, वो आता है Association for Democratic Reform versus Union of India. इसको इलेक्टोरल बॉन्ड केस भी कहते हैं, इलेक्टोरल बॉन्ड केस। अब ये इलेक्टोरल बॉन्ड क्या है? ये फाइव जजेस की बेंच थी जिसमें जस्टिस sanjiv khanna भी थे, और 15 फरवरी 2024 का ये जजमेंट है, याद रखिएगा, 15 फरवरी 2024।
2024 का ये जजमेंट है। इस जजमेंट में एक बात वो जो बहुत महत्वपूर्ण कही गई वह यह कही गई कि ये जो नेक्सस है बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज का, इंडस्ट्रियलिस्ट का, कंपनी का और पॉलिटिक्स का, ये क्या कर रहा है? ये हमारे डेमोक्रेटिक राइट को खत्म कर रहा है। PUDR versus Union of India, एक केस आप लोगों को शायद याद होगा, PUDR versus Union of India. PUDR का मतलब क्या होता है? डीआर से आप डेमोक्रेटिक राइट समझेंगे, और ये पूरी बात जो है पीपल डेमोक्रेटिक राइट का जो एक संगठन है उसके द्वारा ये केस किया गया था। इस केस में ये कहा गया कि राइट टू इंफॉर्मेशन किसी भी वोटर का फंडामेंटल राइट है। आर्टिकल 19(1A से ये गारंटीड है, it is a guaranteed under article 19(1A। Right to expression, speech की बात यहां पे नहीं करेंगे, एक्सप्रेशन। तो हमारा ये एक्सप्रेशन है, हम जानना चाहते हैं कि हम जिसको चुन रहे हैं वो असल में कैसा इंसान है और उसकी फंडिंग कहां से हो रही है। कोई ऐसी बात तो नहीं है कि उसकी फंडिंग जो है वो इमोरल फंडिंग है, मोरल टर्पिट्यूड की कंडीशन में आने वाली बातें आ रही हैं। तो इस केस में इसी बात को दोहराई गई और कहा गया कि ये जो इलेक्टोरल बॉन्ड है वो बिल्कुल सही नहीं है, क्योंकि इसका उद्देश्य जो है वो बहुत ही असंवैधानिक है। आर्टिकल 19(1A के राइट टू इंफॉर्मेशन जो हमको मिला है उसको वायलेट करता है और बहुत ही आर्बिट्रेरी एक्शन है, बिना किसी अप्लाइंग लेजिस्लेटिव माइंड के है। कह सकते हैं कि इंटेलिजिबल डिफरेंशिया पे बेस्ड नहीं है, आर्बिट्रेरी है। और एक, इस, इसमें एक शब्द का प्रयोग किया गया, आ, कहा गया कि it is like a blanket, एक कंबल की तरह है पॉलिटिकल डोनर्स के। वो अपने फेवर में कल के दिन चाहते हैं जजमेंट, मतलब पॉलिसीज, और वो इसीलिए क्या करते हैं, बॉन्ड देते हैं, पैसा देते हैं। तो ये एक बहुत गलत बात हुई और जो वायलेट करता है आर्टिकल 19(1A को, पीपल रिप्रेजेंटेटिव एक्ट 1951 को, इनकम टैक्स एक्ट और कंपनी एक्ट के अगेंस्ट भी ये मामला आता है। आगे बढ़ जाएंगे। अब आपके सामने है आर्टिकल 370, इन री आर्टिकल 370 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। इस पर आप लोगों ने बहुत चर्चा की होगी, आप सबको पता है कि आर्टिकल 370 को देखिए, इस बात को समझिए, आर्टिकल 370 के उस प्रोविजन को रिपील किया गया है जो जे एंड के को स्पेशल स्टेटस देता था।
और जे एंड के की विधानसभा ही यह तय करती थी कि वह रहेगी या नहीं रहेगी स्पेशल स्टेटस में। राष्ट्रपति का रोल बहुत कम हो गया था, एक तरह से स्टेटस के रिस्पेक्ट में राष्ट्रपति का रोल नहीं था, लेकिन इसमें अमेंडमेंट कर दिया गया और प्रीवियस प्रोविजन को रिपील कर दिया गया। आज के डेट में हम सब जानते हैं कि जम्मू कश्मीर कोई स्पेशल स्टेटस का दर्जा नहीं है। हाँ, अब वो यूनियन टेरिटरी के तौर पर देखा जा रहा है। ठीक, अब एक और इनके कुछ जजमेंट हैं जो बहुत महत्वपूर्ण है। Shilpa Shailesh versus Varun Srinivasan authored a judgment affirming the Supreme Court power to grant divorce under Article 142 based on the irretrievable breakdown of marriage. Irretrievable breakdown of marriage means, अगर इसको सरल भाषा में बोले, हिंदी में बोले तो अपूर्णीय विघटन, विवाह का विघटन, मतलब एक ऐसा सिनेरियो क्रिएट हो गया है, एक ऐसा सर्कमस्टेंस क्रिएट हो गया है कि मैरिज किसी हाल में रन नहीं कर सकता। जैसे इसको समझिए, जैसे आ, बहुत लंबे समय से पति पत्नी अलग रह रहे हैं और अब उनमें कोई भी तालमेल बैठने जैसी स्थिति नहीं है। लंबे समय से अलग होने के कोई भी रीजन हो सकते हैं, शारीरिक, मानसिक, आर्थिक, किसी भी कारण से, पारिवारिक कारण से या एक दूसरे से बैर होने की वजह से। अब कोई ऐसी कंडीशन नहीं रह गई है जहां पर वो साथ रहें या लंबे समय से एक दूसरे के प्रति कोई भावना नहीं है, कोई फीलिंग नहीं है, तो उसको क्या बोल दिया गया? उसको बोल दिया गया इरिट्रिएबल ब्रेकडाउन ऑफ मैरिज। एक बात आप याद रखें कि लॉ कमीशन की सेवेंटी फर्स्ट रिपोर्ट आई थी, आ, यहां पे मैं लिख देता हूं सेवेंटी फर्स्ट रिपोर्ट, ठीक है, ये लॉ कमीशन की थी, थोड़ा जगह कम है इसलिए संक्षिप्त लिखना पड़ रहा है। आ, 1978 में आया था ये, 1978 में। इसमें लॉ कमीशन ने भी ये रिकमेंड किया था कि हिंदू मैरिज एक्ट 1955 के सेक्शन 13 में ये भी एक ग्राउंड मेंशन किया जाए। हिंदू मैरिज एक्ट के सेक्शन 13 में जो डिवोर्स के ग्राउंड्स हैं उसमें लॉ कमीशन में 1978 में ही इसको एक ग्राउंड के तौर पर कहा था। और एक केस भी आपके सामने आएगा, नवीन कोहली वर्सेस नीलू कोहली।
नवीन कोहली या कोहली होता है, वर्सेस कोहली होता है, आप कोहली लिखिएगा, नीलू, नीलू, सॉरी, ये एक्चुअली इसमें हटाने की व्यवस्था क्या है देख लूँ तो, हाँ हट रहा है। नवीन कोहली वर्सेस नीलू कोहली। नवीन कोहली वर्सेस नीलू कोहली के केस में सुप्रीम कोर्ट ने बहुत पहले ही इसकी बात की थी और सुप्रीम कोर्ट ने यह रिकमेंड किया था विधायिका को कि ये जो इरिट्राइवेबल ब्रेकडाउन है इसको भी डिवोर्स के ग्राउंड के तौर पर लिया जाना चाहिए। तो ये भी एक केस आप लोगों के सामने आता है, बहुत महत्वपूर्ण केस है। फिर उसके बाद और किन केसेस में ये शामिल है उसको भी देख लेते हैं। Central public information officer supreme court of India versus Subhash Chandra Agarwal. इस केस में जो मेन बात आई है वो ये आई है कि क्या सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस का office RTI right to information के दायरे में आता है। इसके पूर्व एक मामला था, आ, मैं बताऊं आप लोगों को, ये ये जजमेंट जो है वो आ, इसमें जो चर्चा सबसे पहले हुई, मतलब एक तरह से जजमेंट के तौर पर जो देखा जाने लगा, वो आता है तेरह नवंबर 2019 को एक जजमेंट आता है इसी संदर्भ में, तेरह नवंबर 2019। ये उसी समय इस बात की चर्चा होती है और उसमें यह कहा गया कि चीफ जस्टिस का ऑफिस, देखिए क्या है, चीफ जस्टिस के ऑफिस की बात की हो रही है, एक मिनट के लिए आप ये समझ लें। नरेश कुमार के केस में फर्स्ट टाइम ये बोला गया कि judiciary is not a state, but A R Antulay versus S R Naik में बोला गया कि it should be like a state, but जब तक नरेश कुमार को ओवररूल ना कर दिया जाए। तो ये एक चर्चा बार बार बनी हुई है, लेकिन एक बात तो कंफर्म है कि जब जुडिशरी एग्जीक्यूटिव फंक्शन करती है, जुडिशरी जब एग्जीक्यूटिव फंक्शन करती है, जैसे अपॉइंटमेंट है, ये तमाम चीजें हैं, तो उस समय वो स्टेट हो जाती है। तो वहां पर ऑफिस की ही बात आएगी, इसलिए ऑफिस की बात हो रही है। तो चीफ जस्टिस का ऑफिस भी आरटीआई के दायरे में आता है, ये बात 2019 में नवंबर में ही कह दी गई और उसी पर एक केस पड़ा और उस केस में साफ-साफ क्लियर कर दिया गया कि हाँ, वो आरटीआई के लिमिट में है, दायरे में है, लेकिन अगर वो न्यायपालिका की स्वतंत्रता, उसके इंडिपेंडेंस को थ्रेट करने जैसा कोई इंफॉर्मेशन लेने का प्रयास किया जा रहा है तो वो रिस्ट्रिक्टेड हो जाएगा, आरटीआई अप्लाई नहीं करेगी। और ये बहुत सामान्य सी बात है आरटीआई एक्ट में कि जहां भी अगर ऐसी कोई स्थिति आती है जो आ, आप कह सकते हैं कि सिक्योरिटी पर्पस से नहीं दिया जाता, नहीं दिया जा सकता इंफॉर्मेशन, वहां पर उस चीज को रोका जाता है। तो न्यायपालिका की स्वतंत्रता की सुरक्षा भी, security of independence of judiciary भी बहुत महत्वपूर्ण बात है। बहुत सारी लड़ाइयां सुप्रीम कोर्ट ने लड़ी हैं इसको बचाए रखने के लिए, और अंततः इस केस में यह कह दिया गया कि हम आते तो हैं आरटीआई के दायरे में, लेकिन न्यायपालिका की स्वतंत्रता के नाम पर नहीं, वहां पर हम इसको छूने नहीं दे सकते। यही बात कही गई Central Public Information Officer Supreme Court of India versus Subhash Chandra Agarwal authored the majority opinion in favor of the subjecting the officer of chief uh, office of the Chief Justice to RTI request while preserving judicial independence. ये एक और केस आपके सामने आ गया। इसके बाद एक और केस है एन चंद्रबाबू नायडू, अभी आपके सरकार के सहयोगी बने हुए हैं। N Chandrababu Naidu versus Union of India. What Supreme Court held? Supreme Court ordered the Election Commission to increase the number of election booths that undergo VVPAT slip matching. Uh, इस केस में सुप्रीम कोर्ट को ये सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि भाई आप जो वीवीपैट मिला रहे हैं वो बहुत कम जगहों पर उसकी फैसिलिटी कर रहे हैं, आप बूथ को बढ़ाएं। और इसका रीजन क्या है? इसका रीजन भी देखिए अल्टीमेटली वही है, फेयर एंड फ्री इलेक्शन। और fair and free election is a basic structure of Indian constitution. तो ये कैसे कहेंगे आप? ये ऐसे कहेंगे तभी ना जब आप कहेंगे कि हाँ पारदर्शिता है, ट्रांसपेरेंसी है। तो ट्रांसपेरेंसी को देखने के लिए आपको ये काम करना पड़ेगा। तो ये एक जजमेंट आता है, बहुत सामान्य सी बात है। और इसके बाद जो अगला जजमेंट है जिसमें जस्टिस sanjiv khanna थे, वो बहुत बड़ा जजमेंट है, Joseph Sign versus Union of India. The court clarified that discrimination adultery did not impact members of the arms force. देखिए, आप पहले जोसेफ साइन को उस नज़र से देखिए जिसके लिए ये जाना जाता है। यहाँ पे तो इन्होंने कोर्ट ने ये डिस, ये क्लैरिफाई कर दिया कि एडल्ट्री जो है, जो है का मामला है did not impact members of arms force, arms force के मेंबर पे अप्लाई नहीं करता। इसके बाहर आके आप देखिए, सिंपली पहले आप जानिए कि असल में मामला क्या है। ये बहुत पहले से चर्चा इस देश में हमेशा उठती रही है कि एडल्ट्री जो आईपीसी में, अ, 497 में था, सेक्शन 497 में, तो एडल्ट्री को एक, अ, अपराध के तौर पर देखा जाता था। Adultery was a crime, but after BNS 2023, uh, adultery को मेंशन नहीं किया गया है उसमें। और जोसेफ साइन के केस में एकदम साफ-साफ कह दिया गया कि adultery is not a crime because wife is not a property of a husband, husband is not a master. Even ये जो टर्म है ये चंद्रचूड़ जस्टिस जो आपके अभी रिटायर हुए हैं चीफ जस्टिस, उनका था। लेकिन आप ये जानें कि मेजॉरिटी ने एक मत में ये बात कही कि एडल्ट्री अपराध नहीं है, और इसके बारे में आगे बढ़ते हुए ये बात sanjiv khanna के द्वारा भी कही गई कि अपराध नहीं है और आर्म्स फोर्स, फोर्स के मामले में कोई डिस्क्रिमिनेशन इस मामले में नहीं देखा जाना चाहिए, यानी सब पर लागू होगा। In re interplay between arbitration agreement under the Arbitration and Conciliation Act 1996 and the Indian Stamp Act. आप लोगों को मैंने बताया था कि ये आर्बिट्रेशन के बहुत अच्छे जानकार रहे, कंपनी लॉ के जानकार रहे। तो, अ, sanjiv khanna जी, अ, के मामले, अ, जो, जो जब भी ऐसे कोई मामले आएँगे आते थे तो sanjiv khanna जी उस बेंच में होते थे, ज़रूर होते थे। और अब तो, अ, बात ही अलग है, अब तो चीफ जस्टिस हैं, वो ही बेंच तैयार करेंगे, यानी वो ही तय करेंगे, रोस्टर का पावर उन्हीं के हाथ में है कि कहाँ कोई मामला जाएगा। इसमें भी बहुत सिंपल सी बात कहा गया, upheld the validity of an unstamped arbitration agreement. इसमें कहा गया कि अनस्टैम्प्ड आर्बिट्रेशन एग्रीमेंट की जो वैधता है, वैलिडिटी है, उसको बनाए रखना चाहिए, वो मान्य होगा। इसके बाद एक और जजमेंट आता है, association for democratic reform versus election commission of India. फिर वही, अ, 100% वेरिफिकेशन दोबारा आया था, कोर्ट ने फिर से इसको रिजेक्ट कर दिया, ठीक। और जी ये हो गया। अब आपके सामने बात आती है करंट सिनेरियो। करंट सिनेरियो, वर्तमान परिदृश्य। CJI Sanjiv Khanna will oversee a significant backlog of over 82,000 cases.
डी वाई चंद्रचूड़ जी के समय 69,000 पेंडिंग केसेस था। इनके it, these all are challenge. ये जस्टिस खन्ना के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती होगी। जिस तरह से न्यायपालिका में मामले बढ़ रहे हैं वो बहुत बड़ी चुनौती के तौर पे देखा जाना चाहिए। तो सुप्रीम कोर्ट में बैकलॉग बयासी हजार केसेस के हैं, जो जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ के समय सिर्फ 69,000 थे, लगभग 13,000 केसेस बढ़ गए। और जब तक ये पाँच छः महीने रहेंगे, छः महीने, तब तक कुछ और भी बढ़ जाएंगे। उम्मीद करते हैं कि डी वाई चंद्रचूड़ की तरह ही ये भी बहुत बेहतरीन निर्णय और बहुत माइलस्टोन जजमेंट्स हम लोगों के सामने रखेंगे ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में। The court will handle critical constitutional bench cases including constitutionality of sedition law. एक मामला अभी कोर्ट में अटका हुआ है जो इनके सामने जाएगा, चूंकि चीफ जस्टिस हैं। सेडिशन लॉ जो राजद्रोह से संबंधित मामले हैं उसकी संवैधानिकता का मामला इनके सामने है। आप सबको पता होगा कि राजद्रोह अब स्पष्ट रूप से बीएनएस में नहीं है, अब थोड़ा सा उसमें चेंजेस लाए गए हैं। और Kedarnath Singh versus state of Bihar, Kanhaiya Kumar versus NCT of Delhi, Shreya Singhal versus Union of India और तमाम ये तीन केस तो बहुत महत्वपूर्ण, तमाम ऐसे केस हैं जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने कहा कि सेडिशन, राजद्रोह, तब तक राजद्रोह मतलब अपराध नहीं है जब तक कि in respect of seditive statement जो हेट्रेड क्रिएट किया जा रहा है, घृणा पैदा की जा रही है सरकार के विरुद्ध, उसका इंपैक्ट या उसका रिजल्ट वायलेंस ना हो। देखिए ये तो कॉमन सा paramount principle of criminal law है कि एक्टस रिया और मेंस रिया दोनों होना चाहिए। तो आपके मन में किसी के लिए घृणा है, सपोज गवर्नमेंट के लिए है, और आप वो घृणा अपने मन में रखें या किसी को आप घृणा पैदा कर रहे हैं किसी के मन में, तो it is a matter of mental condition, mens rea है केवल। लेकिन उसका रिजल्ट अगर है, उसका इंपैक्ट ये है कि इन सच परसुएंस अगर आप कोई एक्टस रिया करते हैं, यानी कि कोई वायलेंस करते हैं, तब ये कहा जाएगा कि वो सेडिशन है। तो ये मामला अभी कोर्ट में अटका हुआ है, तो कह तो दिया है बहुत सारे जजमेंट, लेकिन अभी इसका रिव्यू पिटीशन पड़ी हुई है। हाँ, speaker role in disqualification proceeding, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट मामला है, हम सब जानते हैं। टेंथ शेड्यूल फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट से आया था और उसके बाद नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट में फिर से टेंथ शेड्यूल की चर्चा होती है। नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट के पैरा सेवन, नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट के पैरा सेवन को चैलेंज किया गया था कि हो तो होलोहान वर्सेस जाचीलू, एक जजमेंट है कि हो तो होलोहान वर्सेस जाचीलू के केस में। एक्चुअली क्या था कि पैरा सेवन क्या है कि स्पीकर के पावर को बहुत ही आर्बिट्रेरली बहुत हाई कर दिया था। कहने का मतलब ये है कि स्पीकर किसी को भी डिस्क्वालीफाई कर दे, अगर स्पीकर किसी को एंटी डिफेक्शन लॉ के तहत यानी टेंथ शेड्यूल के अंदर आने वाले किसी कंडीशन में स्पीकर यदि किसी को डिस्क्वालीफाई करता है तो स्पीकर के इस डिसीजन का <coughs> सॉरी जुडिशियल रिव्यू नहीं हो सकता, जुडिशियल रिव्यू नहीं होगा। इसी को पैरा सेवन को डॉक्ट्रिन ऑफ सेवरेबिलिटी के बेसिस पर हटा दिया गया, क्योंकि बाकी नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट बिल्कुल सही था, बस ये पैरा सेवन जो था वो जुडिशियल रिव्यू के पावर को छीन रहा था। और हम सब जानते हैं कि Minerva Mill versus Union of India के केस में जुडिशियल रिव्यू को basic structure of Indian constitution कहा गया है। Judicial review is basic structure of constitution. तो कि हो तो होलोहान वर्सेस जाचीलू में इस चीज को हटा दिया गया, लेकिन अभी भी कुछ मुद्दे उसमें ऐसे हैं जो जब निर्णय आएंगे तो हम लोग उस चीज को पढ़ेंगे, वो अभी भी इनके सामने एक चैलेंज के तौर पर है। फिर review of the Sabarimala verdict, मैं इससे बहुत दुखी हूं कि अभी तक चल रहा है मामला। मेरे हिसाब से आर्टिकल 14 का वायलेशन है अगर किसी महिला को जाने से रोका जाता है या किसी भी व्यक्ति को जाने से रोका जाता है, लेकिन इनके सामने वो मामला है अभी। Challenge to the marital rape, हाँ बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये बिल्कुल होना चाहिए। जो मैरिटल रेप है उसको भी, rape is rape, crime is a crime. अब वो अपनी वाइफ के साथ कर रहे हैं तो आ, दो साल की सजा मिलेगी अगर 18 साल से कम आयु की स्त्री के साथ कर रहे हैं तो, अदरवाइज वो कोई सजा नहीं होगी, या जो भी है। या जुडिशियल सेपरेशन में अगर कोई महिला रह रही है, आप उसके साथ, मतलब आपकी वाइफ जुडिशियल जुडिशियल सेपरेशन में रह रही है तो आप उसको बहुत कम पनिशमेंट दे रहे हैं, ये गलत है। रेप की अगर कंडीशन है, भाई mens rea actus rea concurred crime, rape की कंडीशन है तो रेप को रेप मानिए, पूरा पूरा दंड दीजिए। और ये मामला सबसे पहले जो चर्चा हुई थी Youth Bar Association versus Union of India, इसको आप याद रखिएगा, एक केस आया था Youth Bar Association versus Union of India में इस बात को कहा गया था। <coughs> फिर आता है appointment to election commission, इसमें कोई टिप्पणी करना मेरा ठीक नहीं है। आप सब भी जान रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन अब वो टी एन सेशन वाला इलेक्शन कमीशन नहीं है, ये चुनाव आयोग अब आ, थोड़ा सा जो एक इसका कॉन्स्टिट्यूशनल इमेज है ना, पावर है ना, उसको ठीक से यूज़ नहीं कर रहा है। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि कैसे कैसे इसकी नियुक्ति होनी चाहिए, उसमें रोल किसका किसका होना चाहिए, लेकिन उसको नहीं माना गया है। और बिहार कास्ट सेंसस ये बिल्कुल पॉलिटिकल मामला है, अब ये भी इनके सामने एक चैलेंज है, इसको ये देखेंगे। तो ये तमाम बातें हम लोगों ने आज भारत के इक्यानवे मुख्य न्यायाधीश, मुख्य न्यायमूर्ति sanjiv khanna जी के बारे में की, और हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि 13 मई 2025 तक हमें बहुत ही बेहतरीन जजमेंट देखने को मिलेगा। और हम यह भी उम्मीद करते हैं कि आपको ये बातें समझ में आई होंगी। कृपया इसे पुनः देखें। थैंक यू सो मच। नमस्कार।